इरान युद की टैंशन के बीच तुर्की के राश्पती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मौंमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनेन की तरफ से हेजबुला द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर है आप देख सकते हैं यहां पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकिट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से घाड़ी में खेमें बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पाफुल ग्रुप बन रहा है इस ग्रुप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साथ लिया है क्या खाड़ी के सभी पावर्पुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है साओधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजय ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूर डाल कर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है इसराइल मेजालिमी जोच इसरेव जालिम ये आदिजिति ओूम में अधिटित एल जाल है उच्किनद कि अधरिण ये घूमेटिए इसराइल में पस्ता दिख रहा है उतना ही वर्जों में उसे जटके लग रहे है मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे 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 छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर यह देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़द से दिवारें काली पड़ गई हैं हिजबुला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन बिल्डिंगेट की 5030 वी बटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुला के हमले में मारे गए है 37 साल के मेजर गनिजाते लिबनान में हिजबुला के किलाव जमीनी हमले में मारे गए हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुला के दो कमांडर मार डाले हैं जिसमें ने इसराइल कबरिस्तानों को भी बारूट से पाड़ दिया हिजबुला फाइटर इसराइल के किर्याज शमोना से आगे बढ़कर अब बैत हिलेल और मयान बारूच तक मार कर रहे हैं गैली ली में हिजबुला के रॉकेट के छर्रे से छलनी दिवारें हर जगा देखी जा सकती हैं हिजबुला के हमलों में आई तेजी की वज़ा से रद्वान फोस के नए कमांडर की तैनाती है इसराइल मीडिया के मताबिक रद्वान फोस के पूर कमांडर हैतम अली तबातबाई को हिजबुला के मिलिटरी ओपरेशन का चीफ बनाय गया है नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी लेकिन अमेरिका के रहते ये मुम्किन नजर नहीं आ रहा है सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं ब्राउन युनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं अमेरिके हतियारों के आपूर्ती में लगबग 57.000 तोफ खाने के गोले तोफों के लिए 36.000 राउंड गोला बारू 20.000 M4A1 राइफले 14.000 अंटी टैंक मिसाइले और 8.700 Mk 82 500 पाउंड बं शामिल है इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे है इसराइल के आइरन डोम और डेविट स्लिंग एर डिफेंस सिस्टम के लिए अमेरिका ने 4 बिलियन डॉलर आइरन बीम लेजर एर डिफेंस सिस्टम के लिए एक दिशमलव दो बिलियन डॉलर की मदद दी है अमेरिका ने इसराइल को 14,100 Mk 84 अंगाइड दो हजार बं 3,000 जॉइन डाइरेक्ट अटाक मुनिशन डंब टु स्मार्ट बं ट्रांसफॉर्मर किट 3,000 हेल फायर मिसाइल 2,600 धाइसो पाउंड जी बियू 39 छोटे बं 1,800 M141 बंकर बस्टर बं 3,000 नाइट विजन डिवाइस 200 स्विच ब्लेट ड्रोन 100 से ज्यादा स्काइडियो एक्स ड्रोन और 75 जॉइंट लाइट टेक्टिकल वेहिकल भी दिये है इसराइल को एमेरजंसी डिलिवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में है हर तरफ से है चाहे हत्यार हो, चाहे बाहुबल हो, चाहे आटम बम हो इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सुपर पावर वो देगा लेकिन युद्ध में कभी इसराइल को जुकने नहीं देगा अमेरिका की यही गारंटी नितन्याहू को सभी दुश्मनों से भिढ़ने की पावर देती है सुपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना, उसकी जीत और वजूद दूनों के लिए जरूरी भी है वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर 200 मिसालों से हमले करके सभी को चौका दिया था तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है अब लगवग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करनी जा रहा है और उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है हमले को तैयार इसराइल देखते रह जाओगे खामनेई एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाक कर दुनिया को चौका दिया हो लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है इसराइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भयानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं इदर इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हडकम मचा कर रख दिया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है जरा देखे इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने क्या कहा है इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ यॉव गैलेंट ने कहा कि इरान पर इसराइल का हमला घातक और सटीक होगा और इस हमले कि इरान को बनक तक नहीं होगी इरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ यॉफ गैलन का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्सान पहुचाने के लिए हुँगे क्योंकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेल शेत्र है इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उलादो इरान के अट्मी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिछले 120 घंटे में एरान में आय भुकम और परमानू वंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतन याहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दोरान लगबग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाइल हमलों का जवाब जबरदस तरीखे से दिया जाएगा भले ये क्यास लगाय जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को तबा नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को कूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियार में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके अटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे है अब ये भी जान लीजे कि इरान ने पाच अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्च के बीच पाच अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर चार दिशमलब छे तीवर्टा का भुकम दर्च किया गया भुकम का केंद्र कथित तौर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किये जा रहे हैं भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था भुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उखती है ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी नूकलियर विश्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्स और विग्यानिक ये दावा कर रहा है कि इरान परमानू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइबर सॉनिक मिसाइल पते 1 और पते 2 ने इसराइली से ने ठिकानों को काफी नुकसान मौचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो 2, एरो 3 और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाइल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहेगे जर्द देखे इसराइल डिफेंस पोस की जासूसी यूनिट 9-9-0-0 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे है खबरों के मुदाबक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9-9-0-0 के कमांडर्स से बाच्चीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9-9-0-0 ने बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रिफ्ट किया था खबरे ये भी है कि आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9-9-0-0 का वार प्लैन इतना जबरदस्थ है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उटता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमेटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर ज़रूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोकिम उठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल इरान को तबहा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिलिस्ट में सुपर पावर बन जाएगा